खबर शाहजहांपुर से है, जहां तिलहर विधायक रोशनलाल वर्मा के प्रयासों से सिंधौली क्षेत्र के ग्रामीणों को खनौत नदी पर पुल की सौगात मिल गई है। विधायक के हाथों पुल निर्माण कार्य का शुभारंभ किया गया। इसके साथ ही अब ग्रामीणों को पेंटून पुल से मुक्ति मिल जाएगी। कई गांव की ब्लॉक से दूरी घट जाएगी। सिंधौली ब्लॉक के कटपुरा घाट पर पुल निर्माण के लिए काफी दिनों से मांग उठ रही थी। ग्रामीणों को पेंटून पुल का सहारा लेना पड़ता था। सबसे अधिक परेशानी बारिश के दिनों में होती थी। इसके निर्माण होने से करीब 14 किलोमीटर की दूरी घट जाएगी और कई गांव आपस में जुड़ जाएंगे। पुल का निर्माण कार्य शुरू होने से ग्रामीणों के चेहरों पर रौनक दिखाई दे रही है। पुल निर्माण होने से आसपास के काफी गांव ब्लॉक मुख्यालय से सीधे जुड़ जाएंगे। सिंधौली आने के लिए बारिश के दिनों में 20 किलोमीटर की दूरी तय करनी होती थी। अब यह दूरी घटकर 6 किलोमीटर रह गई है। क्षेत्रीय लोगों ने विधायक के इस प्रयास को सराहनीय बताते हुए प्रशंसा की है। सिंधौली क्षेत्र के ग्रामीण जन इसे विकास की दिशा में एक यादगार पहल मानकर चल रहे हैं। लोगों का मानना है कि विकास के लिए ईमानदार प्रयास का होना जरूरी है। इस अवसर पर A R K Srivastava, J E Badri Prasad, Subhash Srivastava, Avnish Singh, Surendra Pal, Kamlesh Verma, Phoolchand Verma, Narendra Srivastava, Siyaram Verma, Brijbhan Verma, Hariram Verma, Vinod Verma, Shyamanand Awasthi, Kishan Chand आदि क्षेत्रीय लोग उपस्थित रहे। शाहजहांपुर निगोही में प्रेम प्रसंग में आए आड़े आए पति को उसकी पत्नी ने अपने रिश्ते के देवर के साथ मिलकर गला घोंटकर मौत के घाट उतार दिया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने पत्नी को हिरासत में ले लिया, जबकि देवर पहले ही मौके से भाग गया। मृतक के भाई ने मामले की तहरीर थाने पर दी। थाना निगोही के ग्राम सहदेवपुर निवासी राजेंद्र वर्मा के 26 वर्षीय पुत्र राजवीर की शादी चार वर्ष पूर्व चौक कोतवाली क्षेत्र के मोहल्ला अब्दुल्लागंज निवासी दुर्गेश की पुत्री अंजलि से हुई थी। राजवीर के भाई अजय पाल वर्मा ने बताया कि उसकी भाभी अंजलि के उसके फुफेरे भाई बबलू निवासी ग्राम निवाड़ी थाना निगोही से प्रेम प्रसंग चल रहा था। इसी को लेकर राजवीर और अंजलि में अनबन रहती थी। अजय पाल ने बताया कि दो दिन पहले ही बबलू का तिलक चढ़ा था और शनिवार को बबलू उसके घर आया था। उसका आरोप है कि रात को अंजलि ने बबलू के साथ मिलकर उसके भाई राजवीर की गला घोंटकर हत्या कर दी। सूचना मिलने पर सीओ सदरवा थानाध्यक्ष दल बल के साथ मौके पर पहुंच गए। पुलिस ने मृतक राजवीर की पत्नी अंजलि को हिरासत में ले लिया, जबकि बबलू रात को ही वहां से भाग निकला। सीओ सदर ने बताया कि अंजलि और बबलू के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर ली गई है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद धाराएं बढ़ाई जाएंगी। शाहजहांपुर से अवनीश कुमार की रिपोर्ट। अगर खबर अच्छी लगी हो तो खबर को लाइक करें तथा चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं और शेयर करना न भूलें।